तो Guru Pushpa 2 दे Pushpa 1 से बहुत बड़ी और बहुत अलग होने वाली है जो कि इसका जो Glims हमें देखने को मिला था Actually विए वो Part 1 से बहुत जादा connected नहीं है क्योंकि रिपोर्ट्स की माने तो पिछले साल KGF के success के बाद भाई Pushpa के creators ने उसमें काफी सारी changes किये ताकि वो उसके sticks और भी बड़ा पना सके इसे और भी bomb plastic feel दे सके जो कि इसकी proper feel हमें ट्रेलर में देखने को मिलेगी मगर इसके Glims को release करने का यहीं मतलब है कि वो अपने नए Pushpa universe के stakes को समझा रहे है कि एक आदमी कैसे jungle से निकल कर international level में पहुशने वाला है इसका दूसरी Asian country से connection तो हमें first movie में देखने को मिली गया था कि कैसे Pushpa Red Sandal Wool का smuggler है और वो लकड़ी आगे चलके China Japan जैसी Asian countries में smuggle होती है तो अब रूल अब Pushpa strongly उस पूरे smuggling chain को अपनी नीचे दमाने की तायारी करेगा और इस का टेल का kingpin बनेगा जहां वो direct international बायर से डील करेगा और उन्हें मारेगा भी